हाई गाईज वेलकम टो मैं चैनल हाई आम शिप्रा मैं अपनी बेट लॉज जर्णी पे हूँ और ये 30 डेज वेट लॉज चैलेंज का डेथ रही है मैं इस 30 डेज चैलेंज में थोड़े से कुछ योगा प्रनाया में और एक्सरसाइज में लेड के जो मैं आपको वीडियो म करती हो घर पे में जो भी बनाती हो वो चाहे पूरी हो पराठी हो कुछ भी हो जो घर पे में बनाती हो उसको पोर्शन कर्ट्रोल में में लेती हो और खाने को प्रपड़ी श्यू करके खाने की कोशिश करती हो पानी तीन से चार लीटर पीती हो सिपसिप करके पानी पीती ह तो 600 ml अपनी ठायरोड के साथ पूरे दिन में जब भी प्यास लगे तो आप पानी जरूर पीना पानी ध्यान रखना कि हमेशा सिपसे परके पीना इसे वेट लॉस में बहुत है जितना स्लाइबा आपके अंदर जाएगा उतना ही आपको वेट-लॉस में बहुत है बहुत आपको दिखा रही हो चाहिए जोग आपको दिखाए लूज आपको डॉक्टर कोई योगा टीचर नहीं हो तो अपना एक्स्प्रेइंस आप सब कर रही हूं तो मेरी वीडियो अच्छे लग रही हो तो प्लीज सब्सक्राइब करना कि जिसे मुझे मोटिवेशन सुक्राइब शुरू करती हो जब भी मैं योगा एक्सेस की सुरुवात करती हो तो दो तीन मिनट डीफ ड्रीटिंग से करती हो और उसके बाद मैंने अनलोम यह मैंने पांच मिनट किया इसकी बहुत सारे हेल्थ पेनिफिट्स है अप यूट्यूब पे सर्च कर लेना या तो कभी मैं वीडियो में बताती रहोंगी फिर मैंने कापालवाती किया यह पांच मिनट किया यह बेली फैट के लिए बहुत अच्छा होता है फिर मैं यह की प्रॉबलम के लिए काफी अच्छा होता है और फिर मैंने ओम का उचारन किया था चार से पांच पर मैंने ओम का उचारन किया था जो ठाइरोड के लिए भी काफी अच्छा होता है और फिर ये चीन एरिया का फैट को लॉस करता है और ठाइडरीड में भी हल्प करता है और फिर इससे लंग्स बहुत अच्छे होते हैं और आपके बाजु फैट भी कम होते हैं फिर मैंने ये कुछ सुक्ष में प्रनायाम किया था जो आपके moment के लिए काफी अच्छे होते है और फिर मैंने ये stretch किया था stretch करके आपको कुछ देर hold करना है जो सी section के बाद का फैड होता है belly fat जिसी मेरी hanging belly है आप देख सकते हो तो इसमें काफी अच्छा होता है तो इसलिए मैं ये कर रही हूँ और मैं ये 10 times करती हूँ 10-10 second का hold देखे फिर मैंने ये exercise की थी जिसमें आपको starting में hold करना है दोनों side से उसके बाद आप इसको fast कर सकते हो मैं first day 20 से शुरू की second 30 और आज मैंने 40 किया मैं दीरे दीरे इसको बढ़ाते जाओंगी 100 तक मैं कोशिश करूँगी करने का और इससे भी upper side का fat बहुत अच्छे से loss होता है बट आप अच्छे से करना तो काफी effective है जब मैं continue one month करूँगी तो आप देखना result कि कितना अच्छा इसका result आएगा मैं भी अभी experiment ही कर रही हूँ खुद पे यह सारे exercise करके बट करके बहुत अच्छा लगता है इसमें भी आप को starting में hold करना है और दोनों side से फिर उसके बाद आप इसको fast करना यह मैंने 50 या 60 times मैंने आज यह कर लिया है अच्छा लग रहा है धीरे धीरे खुद में progress देखिया भी तो आज तो third day हुआ बट अच्छा लग रहा है इससे भी lower belly कम होता है और thyroid के लिए भी अच्छा होता है क्योंकि जिस पूबर अप उज में thyroid में बहुत health मिलता है upper belly का भी fat loss होता है और ऐसे पूरी body stretch होती है आप करके एक पर try करके देखो first step 10 time ही करना उसके बाद आप दीरे दीरे इसको बढ़ाते चाना काफी अच्छा होता है मैं मैट वाली हूँ जैसे सोके पैर उठाना ऐसे बहुत सारी exercise जो मैं नहीं कर पाती हूँ लेकिन ये सब जो easily मैं कर पाती हूँ इसमें बहुत मेहनत लगती है तक जाती हूँ वर करती हूँ कोशिश करती हूँ कि धीरे धीरे अच्छे से करती रहूँ अभी तो फिलाल मैं इसको ही कर रही हूँ और ये मैं लास्ट में विप्रित करनी योग बोलते हैं जिससे की आपका बेले फैट या आपके जो भी हेल्थ प्रॉब्लम हो प्रियेट को से रिलेटे वो सब सही होते हैं और आपके पैर्क में बहुत रिलेफ मिलता है इसके बाद मैंने ये टेन मिनुट्स करती हूँ मैं टाइमर लगा के रखती हूँ फिर मैंने अपने थाई को सहसा पुछ करके स्ट्रेच करती हूँ इसके भी बहुत सारे हल्थ बेनेफिट्स है मैं कोई योगा टीचर नहीं हूँ बट मुझे जितना पता है उतना मैं आपको बताने की कोशिश कर रही हूँ अगर मैं कुछ गलत बोल रही हूँ तो प्लीज आप मुझे कॉमेंट करके बताना बट ये बहुत इफेक्टिव है मैं कोशिश करती हूँ मैं थोड़ा करूँ बट मैं अच्छे सारे एक्सराइज कम्प्लीट करो फिर लास्ट में मैं बटल फ्राइ करती हूँ जो की थाई फेट के लिए पी सी उडी के लिए सबके लिए बहुत अच्छा है और थोड़ास अपने माइंड को रिलेक्स करो अच्छे बलेसिंग्स दो खुद को अच्छे च्छे अफरमेशन बोलो जो आप अपने लाइफ में चाहते हो मैं डेली करती हो फिर थोड़ा अपने बॉड़ी को लास्ट में स्ट्रेच करके और फिर मेरा एक्सरसाइज कम्प्लीट हूआ अच्छा लगता है और माइंड बहुत रिलेक्स लगता है अच्छा लगए टैस्ट में कंट्रीणी रखों हमेशा वेट लॉस के लिए ही नहीं अपने हेल्फ के लिए भी बहुत इच्छा है तो आप भी अब अभी तक में अब इक्सरसाइज सुरू नहीं की हो तो आप स्टार्ट करो अब योगा एक्सराइज मुझे अब योगा एक्सराइज की हुए दस मिनट हो गया है तो मैं लुक वाम वाटर ले रही हूँ आप लेमेन वाटर या एपल साइड़ विनेगर भी ले सकते हो बट मैं अभी लेमेन नहीं डाल लियू हूँ क्योंकि मेरी होमियोपैति के मेडिसमिन चल रही है यह जो स्कीन टेग है ना उसको निकालने के लिए तो इसलिए मैं भी लेमन नहीं डाल रही हैं मैं सिर्फ लुकुआं वाटर ले रही हूं इसको सिब सिब करके प्यूंगी मैं फर्स की चगह पे मैं यह थोड़े अनार के दाने एपल और सोग ड्राइव फूर्ट से वह मैं ले रही हूं क्योंकि मैं ब्रिक्वास्ट अभी न मैं ब्रूक्वान बाद में लिए नहीं लेकर रही हूं इसलिए मैं फ्रूट्स ले रही हूं रही हूं करके सारे काम करके फिर में शाव्र लेकर और फ्री-डारम नंच कर ओंगे fracture वहतले नहीं की सबची इस में हिस व्यूले ड़ता मिक्स करके में अपने लिए एक रोटी बना लूंगे Junge में एक रोटी ले रही हूं और उक्मा ले यह ब्रिकफश्ट में बनाया था में नेलिया का साथ में साथ में देही लिया है Salad लेने का मन नही था, इसलिए झाओन नहीं लिया, पॉर्शन कोरों का ध्यानح रखें, आपको सब कुछ काना भी एपनिंग स्नैक्स में मैं Acmonics एक मुनेको बिस्किट ले रही हुं मुझे मंता इश से मःस कर ले Chaol Sa mat अगर वीडियो अची लगी तो था कर दिख मेरे चैनल कर सबस्क्काइब चलू करें